हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं motilal oswal midcap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें motilal oswal midcap fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम के साथ क्या करेंगे। बात करते हैं motilal oswal midcap fund direct growth. ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि मिड कैप कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो रिटर्न है सत्तर पॉइंट पाँच नौ परसेंट का। तीन साल के रिटर्न की ओर बात करते हैं तो तीन साल में उनचालीस पॉइंट तीन चार परसेंट का रिटर्न है। पांच साल के रिटर्न की ओर बात करते हैं तो पांच साल में पैंतीस पॉइंट चार दो परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो एनुअल रिटर्न है छब्बीस पॉइंट एक जीरो परसेंट का। ध्यान देंगे, अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ डिस्कस किया एक साल, तीन साल या फिर पांच साल का, ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ पैसा जमा किए होते तो आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। तो क्या रिटर्न मिल सकता है ये चीज मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ कवर करूंगा। एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है एक सौ बारह रुपया उनहत्तर पैसा। रेटिंग की अगर बात करें तो ये five star rating mutual fund है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट पाँच सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है बारह हजार छह सौ सत्ताईस करोड़ का। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता है। इससे पहले अगर आपने अभी तक अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया है और स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करते हैं तो आपको कुछ रिवार्ड्स देखने को मिलेगा और आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। बात करते हैं अगर आप इस म्यूचुअल फंड में पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते हैं तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता इकहत्तर हज़ार चार सौ इक्यावन रुपया, यानी कि एक साल में एसआईपी के थ्रू आपको उन्नीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। तीन साल की बात करते हैं तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हजार, आपको मिलता दो लाख छिहत्तर हजार चार सौ पैंतालीस रुपया, यानी कि एसआईपी के थ्रू आपको तीन साल में तिरपन परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता है। और बात करें पाँच साल का तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता छह लाख बीस हजार पाँच सौ ग्यारह रुपया, यानी कि एसआईपी के थ्रू पाँच साल में आपको करीब एक सौ छह परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता।
अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड में एक बार में एक लाख रुपया डाले होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख सत्तर हजार पाँच सौ नब्बे रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख सत्तर हजार पाँच सौ सैंतीस रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया चार लाख पचपन हजार चार सौ बाईस रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 24 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करते हैं तो पहला नाम आता है Jio financial service limited financial क्षेत्र, Vodafone Idea limited communication, Zomato limited service, Tube investment of India limited automobile, Kalyan jewellers India limited consumer discretionary, Persistent system limited technology, Persistent e estate projects limited construction, Polycab India limited capital goods, Balkrishna industrial limited automobile, Coforge limited technology के क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस की बात करते हैं तो इक्विटी पे है चौरानवे पॉइंट आठ परसेंट और कैश पे है पाँच पॉइंट एक परसेंट। इस इक्विटी को अगर सेक्टर वाइज हम लोग देखें तो टेक्नोलॉजी पे है चौदह पॉइंट दो, ऑटोमोबाइल पे बारह पॉइंट तीन, फाइनेंशियल पे बारह, कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी पे ग्यारह पॉइंट आठ, कम्युनिकेशन पे ग्यारह, सर्विस पे नौ पॉइंट एक, कंस्ट्रक्शन पे आठ पॉइंट पाँच, कैपिटल गुड्स पे सात पॉइंट सात, अदर्स पे सात पॉइंट एक और हेल्थ केयर पे छः पॉइंट तीन परसेंट। यानी कि अगर आप motilal oswal midcap fund के अंदर पैसा लगाएंगे तो आपका पैसा इन सारे कैटेगरी पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। इसकी एडवांस रेशियो की अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो बासठ पॉइंट तीन नौ और पीबी रेशियो पाँच पॉइंट आठ तीन। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पैसा लगाना चाहते हैं, यानी कि motilal oswal midcap fund के अंदर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो मिनिमम लमसम आपको पाँच सौ रुपया का करना होगा। और अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मिनिमम पाँच सौ रुपया से आप स्टार्ट कर सकते हैं। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें motilal oswal midcap fund के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं motilal oswal midcap fund का जो फंड रिटर्न है एक साल में सत्तर पॉइंट छः, तीन साल में उनचालीस पॉइंट तीन, पाँच साल में पैंतीस पॉइंट चार और एनुअल है छब्बीस पॉइंट एक का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है यानी कि equity mid cap mutual fund का एक साल में तिरपन परसेंट, तीन साल में पच्चीस पॉइंट दो और पाँच साल में उनतीस पॉइंट एक का है। तो यहाँ से देखेंगे ये म्यूचुअल फंड एक साल में, तीन साल में या फिर पाँच साल में हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा रिटर्न निकाल करके दिया है और ये म्यूचुअल फंड अपने कैटेगरी पे टॉप फाइव में अपना जगह कंप्लीट बना पा रहा है। शॉर्ट टर्म से लॉन्ग टर्म भी देखें हम लोग तो पर भी। तो अगर आप एक मिड कैप म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम के साथ कंटिन्यू रहेंगे।
अगर इसके आसपास आपको सिमिलर फंड्स देखना हो तो इससे अच्छा सिमिलर फंड्स कोई भी नहीं है। एक हो सकता है quant mid cap fund direct growth, लेकिन इसके आगे नहीं है। Motilal Oswal mid cap fund के पीछे ही है क्वांट मिड कैप फंड। कभी एक टाइम में क्वांट मिड कैप फंड एक नंबर पे था। इनकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इनका एक्सपेंस रेशियो 0.58% का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टाम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टाम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. Tax implication को समझते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर बीस परसेंट का आपको टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में एक लाख पच्चीस हजार का रिटर्न बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में अगर एक लाख पच्चीस हजार का रिटर्न नहीं बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट नहीं करना पड़ेगा। इसकी fund house and investment objects की बात करते हैं तो motilal oswal mutual fund total assets में इंडिया पे नंबर उन्नीस पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है इकसठ हजार तीन सौ बिरासी करोड़ का। बात करते हैं motilal oswal mid cap fund direct growth. ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया motilal oswal mutual fund की तरफ से। अभिरूप मुखर्जी, आकाश सिंघानिया, सिद्धार्थ बोत्रा अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है इकसठ हजार तीन सौ बिरासी करोड़ का और लेटेस्ट ने भी है एक सौ बारह रुपया उनहत्तर पैसा। बात करते हैं motilal oswal mid cap fund direct growth. ये एक काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एस I P amount पाँच सौ रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम भी पाँच सौ रुपया का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करते हैं तो इसका फंड बेंचमार्क है Nifty mid cap 150 total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया motilal oswal mid cap fund के बारे में। तो अगर आप एक मिड कैप म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं आज के डेट में तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट बना सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एस I P या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।